नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि रशिया ने हाइपरसोनिक मिसाइल बना भी लिया है और इसका अभी कुछ दिन पहले ही परीक्षण भी किया था। इंडिया भी इस रेस में आगे बढ़ रहा है अपनी हाइपरसोनिक डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल के द्वारा और अभी वह आगे इसको मिसाइल के रूप में भी विकसित करने वाला है। तो ऐसे में दोस्तों, US पे बहुत ज़्यादा दबाव था और अब उसने भी हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण करने का फैसला किया है और इसके ऊपर काम भी कर रहा है। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, चाइना भी नई हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजीज के साथ में आ रहा है और इंडिया भी इस रेस में आगे बढ़ रहा है। उसने अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल शौर्या का भी परीक्षण किया है और हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का भी प्रदर्शन किया है। तो ऐसे में अब एक यूएसएएफ ऑफिशियल का कहना है कि अमेरिकन हाइपरसोनिक मिसाइल को भी इसी तरह की अचीवमेंट हासिल करनी होगी और उनका अंदाजा है कि वे मार्क 7.5 की स्पीड हासिल कर लेंगे। और अभी दोस्तों A G M one eight three air launched rapid response weapon, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एरो यानी कि ए आर आर डब्ल्यू भी बोला जाता है, ये अमेरिका का आंसर है रशिया के K H forty seven M two Kinzhal missile के लिए। इसके फिजिकल करैक्टरिस्टिक तो बिल्कुल रशियन मिसाइल के जैसे ही हैं, लेकिन दोस्तों रशिया की तुलना में इसकी स्पीड काफी कम है, क्योंकि रशिया की मिसाइल की स्पीड मैक 10 से भी ज्यादा है। तो ऐसे में दोस्तों ये 30% ज्यादा तेज है और इसकी रेंज भी डबल है। और दोस्तों एक न्यूज़पेपर के हिसाब से यूएस एयरफोर्स ऐसी आठ मिसाइल के प्रोटोटाइप को खरीदेगी, जबकि ऑफिशियल इंडक्शन के अंदर अभी कुछ समय लग सकता है। और अभी अमेरिका की ये ए आर आर डब्ल्यू मिसाइल के कैप्टिव फ्लाइट ट्रायल चल रहे हैं, यानी कि ऐसे ट्रायल जिसके अंदर इन्हें फाइटर जेट के पायलन के साथ में अटैच किया जाता है और इसके एरोडायनामिक्स और स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ को देखा जाता है, इसे एक्चुअल में फायर नहीं किया जाता। ये 2019 से बी फिफ्टी टू बॉम्बर के ऊपर चल रहे हैं, जो इसके लिए प्राइमरी लॉन्च प्लेटफॉर्म होगा। लेकिन अभी डिस्कशन इस बात के ऊपर भी है कि इसे बी वन बी लेंसर के साथ में भी इंटीग्रेट किया जाए। और दोस्तों एक यूएस कांग्रेशनल वॉचडॉग जीएओ की नई रिपोर्ट आई है, जिसके अंदर कहा गया है कि अमेरिका का प्लान है कि ऐसी आठ हाइपरसोनिक मिसाइल को डिलीवर किया जाएगा, जिसमें से चार के फ्लाइट टेस्ट होंगे और चार के स्पेयर टेस्ट होंगे। अभी इस ए आर आर डब्ल्यू मिसाइल के लिए प्लान है कि इसके ऑपरेशनल प्रोटोटाइप बिल्ड किए जाएंगे सॉलिड फ्यूल बूस्टर के साथ में, जिसके अंदर ऑर्डिनेंस पैकेज भी होगा और स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट भी इसके अंदर होंगे, जिसे इसे बी फिफ्टी टू एच के साथ कैरी किया जा सकेगा। और दोस्तों प्रोग्राम ऑफिशियल के हिसाब से इन प्रोटोटाइप को लगाए जाने से फाइटर जेट के साथ में उन्हें न केवल फ्लाइट और ऑपरेशनल टेस्टिंग का मौका मिलेगा, इससे नॉलेज मिलेगी, बल्कि उन्हें एक ऑपरेशनल कैपेबिलिटी भी मिलेगी ताकि इन्हें डिप्लॉय किया जा सके तो किसी भी तरह की कोई दिक्कत न हो। और दोस्तों जो भी मिसाइल 5 मैक से ज़्यादा की स्पीड की होती है उसे हाइपरसोनिक माना जाता है और ये हाइपरसोनिक मिसाइल किसी भी एयर डिफेंस सिस्टम को यूजलेस बना सकती हैं, स्पेशली जब ये मैनूवर भी करती हैं हाइपरसोनिक स्पीड पे तो फिर ये पूरी तरह से इम्यून हो जाती है कि कोई भी इन्हें एयर डिफेंस सिस्टम किल नहीं कर सकता। और अभी रशिया ने न केवल एक बल्कि तीन हाइपरसोनिक व्हीकल अपने आर्सेनल में शामिल कर लिए हैं, जिसके अंदर सबसे पहले जिरकोन आता है, जिसका अभी रिसेंटली टेस्ट किया गया था। उसके बाद K H forty seven M two Kinzhal missile आती है और तीसरा दोस्तों अवेनगार्ड आता है। और अवेनगार्ड दोस्तों एक तरह से एक ग्लाइड व्हीकल ही है, जिसके ऊपर M I R V payload को कैरी किया जा सकता है। और माना जाता है जब दिसंबर 2018 के अंदर इसका टेस्ट किया गया था तो इसकी स्पीड मैक 27 से भी ज़्यादा अचीव हो गई थी। तो ऐसे में दोस्तों अब अमेरिका भी अपने हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण करने के लिए तैयारी कर रहा है। इस पर बहुत से टेस्ट चल रहे हैं। उसी तरह से दोस्तों इंडिया का भी दावा है कि 2024-25 तक वह हाइपरसोनिक मिसाइल विकसित कर लेगा। तो ऐसे में दोस्तों अमेरिका और इंडिया आपस में टेक्नोलॉजी शेयर भी कर सकते हैं, इसकी संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। धन्यवाद, जय हिंद।